जलालाबाद के निकट वर्तिय गाउं हसन पुल लुहारी में अग्यात कार्णों से छप्पर में आग लगने से पांच मवेसी जुलस गए जिन में से दो की मौत हो गई जबकी तीन मवेसीयों की हालत चिंता जनक बनी हुई है बताया जाता है कि घटना के समय मवेसी मालिक घांस लेने के लिए खेद गया हुआ था मवेसी मालिक ने पुलिस को तहरीद दी है ग्रामिडों गरीब किसान की आर्थिक मदद के लिए मुआवजे की मांग की है गाउं हसनपुल लुहारी मस्जिद के निकट सुरेश पुत्र छोटा ने छपपर डालकर मवेसी पाल रखे है रविवार को सुबर लगभग साड़े पाँच बजे सुरेश ने अपने पसूओं को चारा डाला और इसके बाद पसूओं के लिए खेद से और चारा लाने के लिए चला गया जब वह चारा लेकर वापस लोटकर आया तो उस समय छपपर में आग लगी हुई थी सुरेश ने चपपर में लगी आग को देखकर सोर मचाना सुरू कर दिया और सुयम भी आग को बुझाने का प्रयास करने लगा सोर की आवाज सुनकर ग्रामेड इकठा हो गए ग्रामेडों ने पानी वा मिट्टी डालकर आग को बहुत मुश्किल से काबू किया इस दोरान चपपर के नीचे बंधे पांचों मवेसी बुरी तरह जुलस गए जिन में से दो दुधारू मवेसियों की मौत हो गई ग्रामेडों ने पसु चिकित्सक को बुलाकर मवेसियों को प्रात्मिक उपचार कराया और सासन को घटना से अवगत कराया